Hi guys, welcome back to another session. मैं आभा भनोट लेकर आई हूं आपके लिए current affairs का एपिसोड नंबर 726। आज की तारीख है 23 जुलाई 2020। हमारे दो चैनल्स हैं पिनाकल और फ्रंटियर आईएएस, और अगर अभी तक आपने इन चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। ये सेशन हर रोज सुबह 4 बजे अवेलेबल हो जाता है और वीडियो की एंड में आपसे क्विज के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनका आंसर आपको कमेंट सेक्शन में जरूर करना है। स्टार्ट करेंगे प्रीवियस क्विज के साथ। आपका पहला क्वेश्चन था, किस राज्य ने ट्रांसजेंडर समुदाय को मधु बाबू पेंशन योजना के तहत शामिल किया है? तो इसका सही जवाब था ओडिशा। और आपका दूसरा क्वेश्चन था, किस मुख्यमंत्री ने अनुसूचित जातियों के विकास के लिए नवीन रोजगार छतरी योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है योगी आदित्यनाथ ने। स्टार्ट करेंगे आज के सेशन के पहले क्वेश्चन के साथ। मानवता के लिए 1 मिलियन यूरो का गुलबेनकियन पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Greta Thunberg ने। जलवायु कार्यकर्ता ग्रेटा थुनबर्ग को एक पुर्तगाली अधिकार पुरस्कार से सम्मानित किया गया। जलवायु परिवर्तन के कारण युवा पीढ़ी को सक्षम बनाने के लिए ग्रेटा थुनबर्ग को गुलबेनकियन पुरस्कार से सम्मानित किया गया। यह 1 मिलियन यूरो 1.1 मिलियन डॉलर 17 वर्षीय पर्यावरण प्रचारक द्वारा जीता गया सबसे बड़ा पुरस्कार है। ग्रेटा ने पर्यावरण की रक्षा और जलवायु परिवर्तन को रोकने के लिए काम करने वाले समूहों को 1 मिलियन यूरो पुरस्कार दान में देने का वादा किया। ग्रेटा थुनबर्ग ने एमनेस्टी इंटरनेशनल के शीर्ष मानवाधिकार पुरस्कार और स्वीडिश राइट लाइवलीहुड पुरस्कार भी जीता है। अगला प्रश्न है, राज्यसभा सचिवालय ने ग्रुप सी के कर्मचारियों के लिए वित्तीय सहायता की शुरुआत किस पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री के नाम पर की है? तो इसका सही जवाब है option number B, Arun Jaitley. पूर्व केंद्रीय मंत्री और बीजेपी के दिग्गज नेता दिवंगत अरुण जेटली के नाम पर राज्यसभा सचिवालय ने कर्मचारियों के कल्याण के लिए एक योजना शुरू की है। जेटली का ऊपरी सदन के साथ लंबा जुड़ाव रहा। जेटली का अगस्त 2019 में निधन हुआ था। राज्यसभा में अब ग्रुप सी एम्प्लॉयज के लिए अरुण जेटली वित्तीय सहायता योजना के तहत इन कर्मचारियों की संतानों को इंजीनियरिंग, मेडिसिन, एमसीए, एमबीए और एलएलबी के क्षेत्र में उच्च तकनीकी और व्यावसायिक शिक्षा के लिए 3 छात्रवृत्ति दी जाएगी। इसके अलावा कर्मचारियों को मृत्यु और मेडिकल इमरजेंसी के मामले में वित्तीय सहायता दी जाएगी। यहाँ आप उन्हें फोटोग्राफ में देख सकते हैं। और क्विक रिवीजन की बात करें तो stadium renamed after Arun Jaitley was Feroz Shah Kotla stadium. अगला प्रश्न है, किस मंत्रालय ने आत्मनिर्भर भारत के लिए यूनिसेफ के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर डी, युवा मामले और खेल मंत्रालय।
युवा मामले और खेल मंत्रालय ने देश में युवा स्वयंसेवकों द्वारा आत्मनिर्भर भारत अभियान का लक्ष्य हासिल करने के लिए यूनिसेफ के साथ भागीदारी की है। भारत सरकार ने यूनिसेफ के युवा के साथ एक बयान पर हस्ताक्षर किए हैं। यह यूनिसेफ द्वारा गठित एक बहु हिस्सेदारी धारक मंच है। युवा पहल को नवंबर 2019 में भारत में यूनिसेफ द्वारा शुरू किया गया था। यह पहल औपचारिक शिक्षा प्रणाली में युवाओं के लिए मूलभूत और 21वीं सदी के कौशल तक पहुंचकर बढ़ावा देती है। इसमें जीवन कौशल, मूलभूत कौशल और प्रभावशाली वितरण मॉडल को शामिल किया गया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो यूनिसेफ का हेडक्वार्टर है न्यूयॉर्क यूनाइटेड स्टेट्स में और इसके एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर है हेनरेटा होल्जमैन फोर। अगला प्रश्न है, किस मुख्यमंत्री ने हाल ही में मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है option number B, Arvind Kejriwal ने। कोरोना वायरस के प्रकोप के बीच दिल्ली सरकार ने घर घर राशन पहुँचाने वाली योजना को मंजूरी दे दी है। मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल की कैबिनेट बैठक में मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू करने की घोषणा की है। इस योजना के लागू होने पर दिल्ली वासियों के घर घर राशन भिजवाया जाएगा। मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना उसी दिन दिल्ली में शुरू होगी जब केंद्र सरकार की one nation one ration card योजना को लागू कर दिया जाएगा। वर्तमान में राष्ट्रीय सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत रियायती राशन प्रदान किया जा रहा है। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के तहत इक्यासी करोड़ लोग सब्सिडी वाले खाद्यान्न के हकदार हैं। यह योजना राशन कार्डों की अंतर्राज्यीय और अंतर्राज्यीय पोर्टेबिलिटी भी प्रदान करती है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो फर्स्ट प्लाज्मा बैंक कहाँ बना है? न्यू दिल्ली में। और भारत का पहला पब्लिक ईवी या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स चार्जिंग प्लाजा कहाँ पर है? न्यू दिल्ली में। अगला प्रश्न है, BRICS chamber of commerce and industry CCI के युवा नेताओं के लिए संचालन समिति के मानद सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number C, Tina Dabi. 2016 की सिविल सेवा परीक्षा के टॉपर आईएएस अधिकारी टीना डाबी को BRICS chamber of commerce and industry CCI के युवा नेताओं के लिए संचालन समिति की मानद सलाहकार नियुक्त किया गया है। डाबी को यंग लीडर्स कार्यक्रम के लिए इंडियन चैप्टर का अवैतनिक सलाहकार नियुक्त किया है। नियुक्ति सत्र 2020 से 2023 के लिए है। डाबी वर्तमान में राजस्थान के भीलवाड़ा में उप विभागीय अधिकारी एसडीओ के रूप में तैनात हैं। सीसीआई यंग लीडर्स अपने कार्यक्रमों और पहलों के माध्यम से देश भर के लाखों युवाओं तक पहुंचती है। वह यूथ लीडरशिप कार्यक्रम के तहत हर साल होने वाले यूथ लीडरशिप स्किल डेवलपमेंट जैसे कार्यक्रमों के लिए सलाह देंगी। अगला प्रश्न है, भारतीय उप महाद्वीप के लिए सैप के नए अध्यक्ष और एमडी के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Kulmeet Bawa.
कुलमीत बावा को systems applications and products in data processing SAP द्वारा भारतीय उपमहाद्वीप के लिए नया अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किए जाने की घोषणा की गई है। वह देवदीप सेन गुप्ता का स्थान लेंगे। कुलमीत भारत, बांग्लादेश और श्रीलंका में प्रमुख व्यवसायों का मार्गदर्शन करेंगे। कुलमीत सीधे सैप एशिया पैसिफिक जापान के अध्यक्ष स्कॉट रसेल को रिपोर्टिंग करेंगे। उन पर सैप के पारिस्थितिक तंत्र में कर्मचारियों और ग्राहकों के लिए एक असाधारण अनुभव प्रदान करने और सेवा का विस्तार करने के लिए जिम्मा होगा। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो यूनिसेफ India ने युवाओं को करियर काउंसलिंग प्रदान करने के लिए किस कंपनी के साथ साझेदारी की है? तो इसका सही जवाब है सैप India. अगला प्रश्न है, वर्ष 2019 के लिए वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार किसने जीता है? तो इसका सही जवाब है option number B, Kanan C S Warrier. वर्ष 2019 के लिए वानिकी में उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए राष्ट्रीय पुरस्कार कनन सी एस वॉरियर को दिया गया है, जो institute of forest genetics and tree breeding I F G T B के वैज्ञानिक हैं। यह पुरस्कार भारतीय वानिकी अनुसंधान एवं शिक्षा परिषद, Indian council of forestry research and education I C F R E द्वारा प्रदान किया जाता है। आई सी एफ आर ई राष्ट्रीय वानिकी अनुसंधान प्रणाली में एक सर्वोच्च निकाय है। आई सी एफ आर ई को हाल ही में प्रधानमंत्री द्वारा भूमि क्षरण से संबंधित मुद्दों पर उत्कृष्ट कार्य करने के लिए उत्कृष्टता केंद्र के रूप में घोषित किया गया था। देश में पहली बार उपयुक्त लवणीय मृदा के लिए कैसुरीना के तीन लवण सहिष्णु उत्पादक क्लोन जारी करने के लिए कनन सी एस वॉरियर को यह पुरस्कार प्रदान किया गया है। भारत में 6.73 मिलियन हेक्टेयर क्षेत्र लवण प्रभावित हैं और यह दुनिया में कैसुरीना का सबसे बड़ा उत्पादक क्षेत्र भी है, जो इन क्लोनों के उत्पादन के लिए एक महत्वपूर्ण स्थान भी है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो वर्ल्ड फूड प्राइज 2020 के विनर कौन रहे हैं? डॉक्टर रतन लाल। अगला प्रश्न है, आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत मनोदर्पण पहल का शुभारंभ किसने किया है? तो इसका सही जवाब है option number B, Ramesh Pokhriyal Nishank. केंद्रीय मानव संसाधन विकास मंत्री श्री रमेश पोखरियाल निशंक ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय की एक पहल मनोदर्पण का शुभारंभ किया। यह पहल कोविड 19 के दौरान और उसके बाद छात्रों को मानसिक स्वास्थ्य और कल्याण के लिए मनोसामाजिक सहायता प्रदान करने वाली गतिविधियों की एक विस्तृत श्रृंखला को कवर करती है। प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी द्वारा 12 मई 2020 को आत्मनिर्भर अभियान की शुरुआत की गई है, जो कि भारत की अर्थव्यवस्था को कोविड 19 के प्रकोप के बाद पुनर्जीवित करने के लिए प्रोत्साहन पैकेज है। शिक्षा क्षेत्र में आवश्यक सुधार लाने, मानव पूंजी को मजबूती प्रदान करने और उत्पादकता को बढ़ावा देने के एक भाग के रूप में मनोदर्पण पहल को आत्मनिर्भर भारत अभियान के अंतर्गत शामिल किया गया है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो सीबीएसई ने 200 स्कूलों में एआई पाठ्यक्रम को एकीकृत करने के लिए किस टेक कंपनी के साथ समझौता किया है? तो इसका सही जवाब है आईबीएम। अगला प्रश्न है, एनएमडीसी राष्ट्रीय खनिज विकास निगम का नया सीएमडी कौन होगा? तो इसका सही जवाब है option number D, Sumit Deb. Sumit Deb को एनएमडीसी राष्ट्रीय खनिज विकास निगम के सीएमडी के रूप में नियुक्त किया गया है। उनकी सेवानिवृत्ति की तारीख यानी 28 फरवरी 2023 तक या अगले आदेशों तक जो भी पहले हो। वर्तमान में ब्रजेंद्र कुमार आईएएस सीएमडी के रूप में सेवारत हैं, लेकिन वे 31 जुलाई को सेवानिवृत्त होंगे। वर्तमान में देव इस्पात मंत्रालय में निदेशक कार्मिक के रूप में सेवारत हैं। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो एमडीसी का हेडक्वार्टर कहाँ है? हैदराबाद में। अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार ने हाल ही में अक्षय ऊर्जा निर्यात नीति को अधिसूचित किया है? तो इसका सही जवाब है option number A, Andhra Pradesh. Andhra Pradesh सरकार ने एक अक्षय ऊर्जा निर्यात नीति को अधिसूचित किया है जो अन्य राज्यों को बिजली की बिक्री की अनुमति देती है। आंध्र प्रदेश अक्षय ऊर्जा निर्यात नीति सौर पवन परियोजनाओं पर लागू होगी। राज्य सरकार ने नई नीति में डिस्कॉम को बिजली खरीदने के लिए कोई दायित्व नहीं है। इसका उद्देश्य नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के बड़े पैमाने पर विकास की सुविधा है और आंध्र प्रदेश में अक्षय ऊर्जा निर्यात परियोजना डेवलपर्स को पाँच लाख एकड़ संभावित भूमि के पट्टे की सुविधा प्रदान करना है। यहाँ पर एक क्विक रिवीजन की बात करें तो आंध्र प्रदेश सरकार ने किस समुदाय के लिए जगन्ना चेदोडु योजना शुरू की है? तो इसका सही जवाब है दर्जी, नाई, धोबी तीनों के लिए। बात करें आंध्र प्रदेश की तो इसके डैम्स और रिवर्स में आता है Srisailam dam Krishna, Somasila dam Penna, Polavaram project Godavari. National parks और वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज में आता है Papikonda national park, Srisailam tiger reserve और Pulicat lake bird sanctuary. Andhra Pradesh की कैपिटल है अमरावती, सीएम है वाई एस जगनमोहन रेड्डी और गवर्नर है बिस्वभूषण हरीश चंद्रन। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विक समरी की। गुलबेनकियन प्राइज फॉर ह्यूमैनिटी किसको दिया गया है? ग्रेटा थुनबर्ग को। ग्रुप सी एम्प्लॉयज के लिए फाइनेंशियल असिस्टेंस का नाम किन के नाम पर रखा गया है? अरुण जेटली के नाम पर। आत्मनिर्भर भारत के लिए यूनिसेफ ने किसके साथ पार्टनरशिप की है? Ministry of youth affairs and sports के साथ। मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना किसने शुरू की है? अरविंद केजरीवाल ने। ब्रिक्स सीसीआई के ऑनरेरी एडवाइजर कौन बनी है? Tina Dabi. SAP Indian subcontinent के प्रेसिडेंट और एमडी कौन बने हैं? Kulmeet Bawa. National award of excellence for outstanding research in forestry किसको मिला है? कनन सीएस वॉरियर को। मनोदर्पण इनिशिएटिव किसने स्टार्ट किया है? रमेश पोखरियाल निशंक ने। एनएमडीसी के सीएमडी कौन बने हैं? Sumit Deb. Renewable energy export policy कहाँ शुरू की गई है? आंध्र प्रदेश में। बात कर लेते हैं आज के सेशन के क्विज फॉर द डे की। आपका पहला क्वेश्चन है, राज्यसभा सचिवालय ने ग्रुप सी के कर्मचारियों के लिए वित्तीय सहायता की शुरुआत किस पूर्व केंद्रीय वित्त मंत्री के नाम पर की है? और आपका दूसरा क्वेश्चन है, किस मुख्यमंत्री ने हाल ही में मुख्यमंत्री घर घर राशन योजना शुरू की है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल्स को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिएगा। साथ ही साथ इस बेल आइकन को जरूर दबाना है ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। हमारी दोनों websites S S C C G L Pinnacle dot com और बलजीत ढाका डॉट कॉम को विजिट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। Thank you so much.